प्यारे बच्चों, आपको पता है कि समाकलन चैप्टर अपने आप में बहुत विशाल है और इतने विशाल चैप्टर को इतने आसान तरीके से मैं पढ़ा दूंगा कि आपको लगेगा कि पूरे बुक में सबसे आसान यही था। तो कौन-कौन तैयार है मेरे साथ समय देने के लिए, कौन-कौन तैयार है मेरे साथ सीखने के लिए? गर्ल्स लोग ज़्यादा comment कर रही हैं ये मुझे पता है, लड़के सिर्फ बहाने करते हैं, टाइम नहीं है, कोचिंग जाना है, जिम्मेदारी है, बाजार करना है, यारी है, दोस्ती है। गर्ल्स लोग पढ़ाई पे ध्यान लगा रही हैं, बॉयज़ लोग अभी से जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। तो मैं चाहता हूँ कि भाई बच्चे आप लोग भी पढ़िए, सिर्फ तारीफ़ लड़कियों का ही ना करना पड़े, आप भी तारीफ़ करने लायक बनिए। comment ज़रूर कीजिएगा, जो भी सवाल समझाऊंगा, होमवर्क दूंगा, पूछूंगा, बड़ा अच्छा लगता है जब आप लिखते हो मुझे, बहुत एनर्जेटिक फील होता है बेटा। तो एक बार देख लीजिए, आज का ये सूत्र है और ये सूत्र है। मैं आपको इस सूत्र को सिखाऊंगा कि इस सूत्र पर आप सवाल कैसे करेंगे। बहुत तगड़े तगड़े सवाल इस सूत्र से होते हैं। चार नंबर, पाँच नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर में एग्जाम में जो पूछे जाते हैं सवाल ना, वो इसी सूत्र से हल किए जाते हैं। लेकिन मैं आपको इसका अभी बेसिक फार्मूला बताऊं, बेसिक सवाल बताऊंगा, एडवांस लेवल का सवाल तब बताऊंगा जब आप अगली वीडियो में आएंगे, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैं सब कुछ मिटा देता हूँ, बस उसे मैं रखूँगा जिसे मैं आपको आज पढ़ाने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ, ठीक है। चलिए, तो सिर्फ पहला सूत्र देखिए ध्यान से, पहला सूत्र ध्यान से देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा आपको, एकदम मज़ा ही मज़ा है, ठीक है ना। चलिए, पहला सूत्र क्या है, इसका सूत्र क्या है, इसको कैसे लिखना है, देखिए इसका सूत्र है लॉग बड़े कोष्टक में, सूत्र पहले जान लो यार, ये जो पहले लिखा यक्स, इसी को लिख दो यहाँ, ठीक है, लिख देंगे यक्स प्लस, उसके बाद क्या, उसके बाद ये जो करड़ी बनी है ना, पूरी पूरी करड़ी ही उठा के लेके चले जाओ, यहाँ लिख दो, पूरी की पूरी करड़ी यहाँ लेके आ जाओ। करड़ी भी आ गया, कड़ी के अंदर जो कुछ लिखा इसके बारे में सोचना नहीं है, एकदम डायरेक्ट लिख देना है यहीं पे, ऐसे, बस हो गया। तो इसका क्या ये सूत्र है, एक बटे करड़ी में x square minus a square बराबर होता है लॉग एक्स प्लस करड़ी में x square minus a square. तो अब आप इसका यूज कैसे करोगे, कैसे जानोगे कौन से सवाल में ये यूज होगा, सब बताऊंगा, बस बने रहना, बने रहना, भागना मत मेरे भाई। देखो पहला सवाल, अगर आपको ऐसे कहीं दिखाई दे करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस नौ, ठीक है, ऐसे दिख गया। तो जाहिर सी बात है कि ये पीला वाला सूत्र इसके मैच कर रहा है, मैच कर रहा है ना। हाँ, यहाँ दोनों पर स्क्वायर है, यहाँ सिर्फ एक ही पर स्क्वायर है। तो आप इसमें नौ को स्क्वायर बना दीजिए। देखिए एक बटा एक्स स्क्वायर माइनस नौ को तीन का स्क्वायर, ठीक है, नौ को क्या बनाएंगे, तीन का स्क्वायर बस, और ये डी एक्स होगा। अब आप गारंटी के साथ देखिए कैसे जानते हैं आप, कैसे जानेंगे आप कि कौन सा सूत्र इसमें लगेगा। तो अगर सारे सूत्रों को आप इकट्ठा एक जगह रखेंगे एक पेज में, तो आप मिलाइएगा कि क्या ये वाला एकदम इससे मैच कर रहा है क्या। देखिए बेटा कैसे आप जानेंगे। देखिए इसको जिसको मैंने घेरा है, इसके लिखने का तरीका और इसके लिखने का तरीका सौ परसेंट एक जैसा है, बस बदला क्या चीज़ है, एक की जगह पर आ गया तीन, बाकी सब चीज़ वही है। वहाँ पर वन है, यहाँ पे वन है। तो आप समझ गए होंगे। अब क्या होगा, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, क्या लिखेंगे, लिखेंगे लाग, तो चलिए लिखिए लाग, फिर क्या बना है ब्रैकेट बना दीजिए, फिर क्या लिखा है यक्स, तो यहाँ भी यक्स है लिख दीजिए। फिर देखिए यहाँ क्या लिखा है प्लस, तो आप यहाँ प्लस लिखिए। फिर देखिए बना है करड़ी, तो करड़ी बनाइए। फिर देखिए उसके अंदर क्या है x square minus a square, यानी यही चीज़ यहाँ चला गया है, कुछ बदला नहीं है, सेम इसी को उठा के यहाँ डाल दिया। तो आप भी सेम इसी चीज़ को उठा के यहाँ डाल दीजिए इसके अंदर, ठीक है, एक्स स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, कोष्टक बंद कर दीजिए। अब बस एक लाइन और रह गया है, एक लाइन और लिखना इसमें। देखिए चार लाइन का सवाल है, लाग ऐसे रहेगा, कोष्टक ऐसे रहेगा, यक्स ऐसे रहेगा, प्लस ऐसे रहेगा, करड़ी में यक्स स्क्वायर जैसे वैसे रहने दो, तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, बस हो गया आंसर, काम खत्म। सी जोड़ लीजिए आंसर देते समय, काम खत्म, बस, समझे। चलिए अब मैं आपको अगला सवाल बताता हूँ, वो भी बहुत बेस्ट है। तो अगला सवाल के लिए आप तैयार हैं ना? देखिए इस बार आपके लिए दो नंबर सवाल मैं बताता हूँ, ऐसे देखिएगा ध्यान से। यहाँ पे रहेगा एक्स स्क्वायर माइनस सोलह डी एक्स, इसका आपको क्या करना है, समाकलन। तो घबराना मत यार, मैं तुम्हारे साथ हूँ, बस तुम बस मेरे साथ रहो। क्या करेंगे, इसको कुछ नहीं करना, जैसे है वैसे रहने देना है, सिर्फ सोलह को चार का स्क्वायर लिखेंगे। ऐसा लिख देने से ये बन जाएगा इसके जैसा, और जब इसके जैसा बन जाएगा तो इसका सूत्र ये होता है लाग एक्स प्लस करड़ी में वही, करड़ी में यही यही वाला वहाँ चला गया। देखिए करड़ी में जो यहाँ है वही चीज़ वहाँ है, है ना। तो क्या हो जाएगा सूत्र, लाग एक्स प्लस करड़ी में यही चीज़, यही यही पूरा का पूरा आप लिख दीजिए, ठीक है। एक लाइन और तकलीफ उठाइए, एक लाइन लिखेंगे log x plus x square minus चार का स्क्वायर सोलह लिख दीजिए, बस आंसर आ गया। कौन बालक कहता कि मेरे को आ नहीं रहा है? कैसे तुम कहोगे कि समझ में नहीं आ रहा है? अगर तुम सच में शांति की जगह पर बैठे हो, शोरगुल में नहीं हो, अगल बगल दो चार गुल्लू हेड़ा दोस्त नहीं बैठाए हो, तो अकेले पढ़ोगे तो निश्चित रूप से समझ में आएगा, ठीक है। अब इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए एक और सवाल आपको मैं बता दे रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। इसी पैटर्न को फॉलो करके हम एक और सवाल आपको बता रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। Integration of one upon root में एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस डी एक्स, इसका समाकलन क्या होगा? पूरा पूरा लिख लो, सिर्फ पच्चीस को बदल दो, एक बटे रूट में पच्चीस एक्स स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर, ठीक है। अब ये सूत्र कौन सा है? वही है, लाग कोष्टक में एक्स प्लस जितना यहाँ लिखा रहेगा उतना प्लस लिख देना है, फिर करड़ी में पूरा पूरा आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस पाँच का स्क्वायर। एक लाइन और तकलीफ है बेटा, एक्स प्लस करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस पाँच के स्क्वायर को लिखेंगे पच्चीस। ये तो आप समझ गए, ये तीन सवाल आप समझ गए। अब इन तीन सवालों के बाद अगला तीन सवाल अपने आप को बदल लेगा, अपनी होलिया को बदल लेगा मेरे भाई, अपनी होलिया को बदल लेगा। तो तुम मेरे साथ बने रहना। चौथा सवाल देखिए, ध्यान से देखिए, एक्स स्क्वायर माइनस पाँच लिखा है, अब कैसे होगा, अब कैसे होगा? तो ध्यान से देखना, इत्मीनान से देखना, कहीं मत जाना, तुम यहीं रुके रहना। पाँच को क्या लिखेंगे? करड़ी में पाँच का स्क्वायर, बस समझ गए। इसको हमने लिख दिया करड़ी में पाँच का स्क्वायर। अगर कोई संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है तो उसको करड़ी में डाल के पूर्ण वर्ग बना दीजिए, क्या करना है, करड़ी में पड़ा गया। अब इसका सूत्र क्या होता है? लाग बड़े ब्रैकेट में यक्स प्लस करड़ी में वही चीज़ जो यहाँ लिखा है, जो लिखा है वही चीज़ लिख दीजिए, ठीक है। अगली लाइन फ्री फंड में लिखना है, यक्स प्लस करड़ी में जो कुछ है वही लिखिए, यक्स स्क्वायर माइनस करड़ी में पाँच का स्क्वायर क्या होता है, पाँच होता है। लास्ट में सी आपका हो गया आंसर। आज जितना भी सवाल मैं बता रहा हूँ, चार सवाल बता चुका हूँ, तो इन चारों में आप एक चीज़ देख रहे होंगे कॉमन, क्या चीज़, कि सवाल में जो चीज़ है वही चीज़ इसके आंसर में भी लास्ट में आ रहा है। देखो आ रहा ना, जो चीज़ यहाँ है वही चीज़ सेम यहाँ है, जो चीज़ यहाँ है वही चीज़ सेम यहाँ है, है कि नहीं? तो आज इस सूत्र पर X square minus a square, एक बटे करड़ी में x square minus a square पर जितने भी सवाल सीखेंगे सारे सवाल में जो क्वेश्चन में रहेगा वही आंसर में भी आएगा। देखिए जो क्वेश्चन में था वही आंसर में भी आया। अगला सवाल भी जब मैं बताऊंगा तो उसमें भी यही काम होगा। देखिए ऐसे लिखा है तो इसको आप ऐसे कर दीजिए, एक्स स्क्वायर छः को लिख सकते हैं कड़ी में छः, इसका स्क्वायर, ठीक है। इसका सूत्र क्या होगा, लाग एक्स प्लस कड़ी में वही चीज़ उतार दीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस कड़ी में छः का स्क्वायर, तो बराबर लाग एक्स प्लस कड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस कड़ी में छः का स्क्वायर क्या होता है, छः होता है। तो देखिए वही क्वेश्चन ही आ गया वापस यहाँ लास्ट में, बढ़ क्या गया, लाग और कोष्टक और एक्स प्लस, लाग और ब्रैकेट और एक्स प्लस, सिर्फ यही आपको बढ़ा हुआ आपको दिख रहा है, बाकी वह चीज़ लास्ट में ज़रूर आएगा। तो इस सूत्र पर जितने भी सवाल आप करेंगे ये जान लीजिए, ये मान लीजिए कि घूम फिर के अंतिम में क्वेश्चन जरूर आएगा। अगर क्वेश्चन आ गया तो समझिए कि सवाल आप सही किए हैं, नहीं तो हो जाएगा गलत, ठीक है। छठा सवाल देखो, छठा सवाल देखो मेरे भाई, तुम लोगों को आज तक किसी ने ढंग से पढ़ाया नहीं तो समाकलन से डर गए थे ना। देखो हम कुछ करेंगे नहीं, बस तीन को लिख देंगे कड़ी में तीन का स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है। अब एक बटे इतना हो गया, सूत्र इसका क्या होता है, लाग एक्स प्लस कड़ी में सेम चीज जो यहाँ लिखा है पूरा पूरा उतार दीजिए। अगली लाइन में क्या लिखेंगे, लाग एक्स प्लस कड़ी में एक्स स्क्वायर, कड़ी में तीन का स्क्वायर करेंगे तीन होगा बस, अंतिम में सी जोड़िए, लीजिए आंसर। अब आप अगले तीन सवाल समझ चुके हैं। अब आप अगले तीन सवाल थोड़ा अलग तरीके से समझिए। आज कहता तो रहा हूँ मज़ा ही मज़ा है, कह तो रहा हूँ कि आज मज़ा ही मज़ा है। सतवां सवाल देखिए, एक बटा रूट में, ध्यान दीजिएगा, ध्यान नहीं देंगे तो गड़बड़ा जाएगा, यहाँ चार बटा कर देता हूँ, रूट में एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस। अब कैसे होगा, अब तक तो ऊपर हमेशा एक रहता था, लेकिन इस बार ऊपर चार है, तो कैसे करेंगे। देखिए अब इसको हम कैसे करेंगे, डरिएगा मत, इस चार को यहाँ लेके भाग जाइए, तो सोच लीजिए चार गुणे एक लिखा है, क्या लिखा है, चार गुणे एक, ये भी तो चार है, चार गुणे एक भी तो चार ही है, तो चार शुरुआत में ले के आ जाइए, एक वैसे रहने दीजिए वहीं पे। अब देखिए एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस को लिख सकते हैं छः का स्क्वायर। अब तो ये आसान सवाल हो गया, चार इसको बाहर रहने दीजिए, लिखिए लाग एक्स प्लस करड़ी में इसी को उतार दीजिए, कुछ करिए मत, बराबर फोर लाग एक्स प्लस करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर छत्तीस, बस काम खत्म हो गया आपका आंसर। ठीक है, तो कैसा लग रहा भाई? हुँ? सच बता रहा हूँ, मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है आप comment में लिखेंगे तब ना हम जानेंगे। आप ज़रूर लिखिएगा, बहाने मत कीजिएगा। सातवां सवाल के बाद देखिए आठवां सवाल, पाँच बटे करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस सोलह, तो क्या करेंगे आप, सबसे पहले क्या करेंगे, अगर ऊपर पाँच है और नीचे दोनों पर स्क्वायर लगने लायक है, इस पे तो दिखाई दे रहा सोलह पर भी स्क्वायर लग ही जाएगा, लगा दीजिए। क्या होगा ये, पाँच गुणे वन लिख दो, पाँच को बाहर ले लो और वन वहीं रहने दो, बाकी नीचे वाला जैसे है एक्स स्क्वायर वैसे लिख दो, माइनस लिखो सोलह को चार का स्क्वायर लिख दो, बस बेटा बस। अब ये डायरेक्ट सूत्र पे आ गया, सूत्र पे आ गया ना। अब जब सूत्र पे आ गया मेरे भाई <clears throat> तो लिखिए सूत्र लाग एक्स प्लस करड़ी में यही चीज़ एक्स स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर। अब क्या होगा, पाँच log x plus x square minus चार का स्क्वायर सोलह होता है, प्लस सी, ये हुआ आपका आंसर। कौन बालक कहता कि मुझे आ नहीं रहा है, कोई कह ही नहीं सकता भाई। क्लास टेंथ का, इलेवेंथ का, किसी भी क्लास का बच्चा अगर आप मेरे क्लास में ला के रख देंगे, अगर वो दस मिनट हमको सुन लेगा तो वो कहने लगेगा कि सर मैं भी कर लूँगा। तो इंटर का बच्चा जिसको बोर्ड एग्जाम इस बार देना है वो क्यों नहीं करेगा, वो तो एकदम कूद कूद के करेगा, करेगा ना। चलिए अगला सवाल लेते हैं, बहुत ही शानदार है, आठवां के बाद नौवां। देखिए, देख के इसको डरिएगा मत कि यहाँ नौ यहाँ नौ, कुछ नहीं, गुड़े एक लिखो, नौ को बाहर फेंक दो, बस एक्स स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर, बस नौ यहीं रहेगा, इसका सूत्र लग जाएगा। इसका क्या होता है, लाग एक्स प्लस करड़ी में एकदम यही चीज़, ठीक है, बराबर नौ लाग कोष्टक में एक्स प्लस करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस तीन का स्क्वायर नौ, बस लास्ट में सी जोड़ देंगे, काम खत्म। अब ये अगला तीन सवाल आप समझ गए। अब अगला तीन सवाल थोड़ा अलग होगा, तभी तो मज़ा आएगा भाई। मज़ा लेना नहीं लेना, लेना है ना। तो अगला तीन सवाल देखिए ध्यान से, थोड़ा मैं पंखा चला लूँ। हाँ, अगला तीन सवाल आपका इंतजार कर रहा, देखिए ध्यान से। दसवां सवाल देखिए, integration ऑफ एक बटे करड़ी में चार एक्स स्क्वायर माइनस वन। अरे भाई अब क्या होगा, अब तो मामला फंस गया। ऐसा लगता है कि मामला फंस गया, लेकिन बेटा फंसा नहीं है, फंसा नहीं है। अब ये सवाल मोड़ ले रहा है, करवट बदल रहा है, समझ गए। तो बहुत आनंद आएगा आपको, देखिएगा कैसे करना है। यहाँ से चार हटाना है, एक्स स्क्वायर अकेले रहना चाहिए, तो चार हटाने के लिए चार कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस वन के पास चार नहीं है तो इसको चार इसके बटे में चला जाएगा, ठीक है। इस चार का अंदर गुणा करेंगे दोनों में तो सेम ऊपर वाला आना चाहिए, तो अंदर गुणा करके देख लो, चार एक्स स्क्वायर, चार एकम चार बटे चार करेंगे तो कट के वन आ जाएगा, तो है ना ऊपर वन, तो कॉमन हो गया। और ये डी एक्स, अब ये चार बाहर वाला चार जिसको घेर दिया हूँ, इसका वर्गमूल दो होगा, बाहर आ जाएगा, बाहर से एकदम से बाहर कर दीजिए ऐसे दो, बटे के नीचे चार है तो बाहर आएगा दो बनेगा, तो भी बटे के नीचे ही रहेगा। integration का सिंबल एक बटे करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे चार को क्या लिख सकते हैं, एक बटे दो का स्क्वायर लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, बोलिए। अब इसको देखिए x square minus a square की तरह हो गया, इसको भी वैसे लिखिए आप, एक बटा दो लाग कोष्टक में एक्स प्लस करड़ी में सेम चीज़ उतार देंगे, एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे दो का स्क्वायर, बस, ठीक है। अब क्या होगा ध्यान दीजिएगा, अब क्या होगा ध्यान दीजिएगा, यहीं पर एक नया चीज़ आपको मैं सिखाऊंगा। एक बटे दो लाग एक्स प्लस करड़ी में देखिए मैंने कहा था ना कि क्वेश्चन ही लास्ट में आंसर बनता है, तो इस क्वेश्चन को देखिए क्या है, इस क्वेश्चन को देखिए क्या है, देख लीजिए क्वेश्चन में करड़ी में क्या लिखा, four x square minus one. तो इस पर आप ध्यान मत दीजिए कि यह कैसे होगा, इसके बारे में सोचिए मत, आप डायरेक्ट यही चीज़ लिख दीजिए four x square minus one यहाँ पे, ठीक है। कोष्टक बंद करके यहाँ पे प्लस कैपिटल सी जोड़िएगा, चाहे सी डैश जोड़िएगा, ठीक है। जब इसमें ऐसा आप काम करेंगे कि यहाँ बटा का सिस्टम रहेगा, इसको डायरेक्ट जब आप क्वेश्चन बनाएंगे तो यहाँ सी नहीं जोड़िएगा, सी डैश जोड़िएगा। या तो सी डैश जोड़ेंगे या तो कैपिटल लेटर सी जोड़ेंगे, नॉर्मल सी नहीं जोड़ना है। क्यों? क्योंकि यहाँ से बटा की चीज़ गायब हो रही तो वो सी डैश के अंदर समा जाएगी, समझे? अभी आप कंफ्यूज होंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। अगला सवाल, बड़ा बड़ा सवाल अब आपको सिखा रहा हूँ। ग्यारह नंबर सवाल देखिए, एक बटे करड़ी में नौ x square minus one d x. तो यहाँ से जाहिर सी बात है कि नौ कॉमन लेना है और एक बटे नौ हो जाएगा, नौ कॉमन लेके बाहर आ जाएगा। तो पहले आप कॉमन लेकर दिखाइए ऐसे, तो एक्स स्क्वायर माइनस एक बटा नौ हुआ, ठीक है। अब नौ बाहर आएगा, एक बटे तीन बनेगा, ऊपर क्या बचा, एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे एक बटे नौ को एक बटे तीन का स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ये देखिए, अब इसका सूत्र क्या होता है, लाग एक्स प्लस करड़ी में वही चीज़ जो लिखा है वही चीज़ करड़ी में चला जाएगा। तो एक बटा तीन ऐसे रहेगा, लाग एक्स प्लस करड़ी में एकदम सेम चीज़ यही लिख दीजिए, ठीक है। अब क्या होगा, अब क्या होगा देखिए, बराबर एक बटे तीन ऐसे रहेगा, लाग एक्स प्लस, अब इसको कैलकुलेट करिएगा मत, इसको सॉल्व मत करिएगा, इसकी जगह क्वेश्चन डायरेक्ट लिख दीजिएगा। इसकी जगह आप क्या लिख दीजिएगा, डायरेक्ट यही क्वेश्चन नौ एक्स स्क्वायर माइनस वन, पूरा क्वेश्चन है, सिर्फ करड़ी के अंदर वाला भाग है यहाँ लिख देंगे बिना सोचे समझे। क्या लिख देंगे, नौ एक्स स्क्वायर माइनस वन, यहाँ लिख देंगे नौ एक्स स्क्वायर माइनस वन, कोष्टक बंद, प्लस सी पे डैश जोड़ना इस बार, ठीक है। ऐसे करेंगे तो एकदम आपका सौ परसेंट सवाल सही जाएगा, गलती बिल्कुल नहीं होगा। किताब में कहीं कहीं एग्जाम्पल में देखेंगे, चाहे आंसर शीट में देखेंगे, या तो कैपिटल लेटर सी जोड़ेगा या सी डैश जोड़ेगा, ठीक है। ऐसे सवाल में जिसमें लाग वाला उत्तर आया होगा उसमें सिर्फ, ठीक है। आपको मैं अभी और ट्रेनिंग दूंगा भाई, घबराओ मत, मुझे मालूम है कि आपको दिक्कतें आ रही हैं समझने में, लेकिन दिक्कतों को मैं, प्रॉब्लम को मैं दूर कर करके कर करके आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। अगला सवाल लेते हैं, ये कितना था, ग्यारह, बारह नंबर देखो, एक बटे करड़ी में सोलह एक्स स्क्वायर माइनस एक, ठीक है। इसमें क्या करिएगा आप, सोलह कॉमन लीजिए, तो एक्स स्क्वायर बचा, इसके पास सोलह नहीं है तो इस तो एक के पास सोलह चला जाएगा, एक के बटे में सोलह चला गया, ठीक है। सोलह बाहर निकालेंगे तो चार हो जाएगा, नीचे निकल के देखिए नीचे आया चार हो गया। अब क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस सोलह को लिखेंगे एक बटे चार का स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। अब इसका एक बटे चार ऐसे रहेगा, लिखेंगे लाग एक्स प्लस करड़ी में क्या लिखना, सोचना नहीं है, यही लिख दीजिए एक बार पूरा पूरा, यही एक बार पूरा पूरा लिख दीजिए। अगली बार क्या लिखना, इसकी जगह सोचना नहीं है, यही क्वेश्चन उतार दीजिए बस, करड़ी वाला पोर्शन सिर्फ उतार देना है। एक बटे चार लाग एक्स प्लस रूट में एक्स स्क्वायर, देखिए ध्यान दीजिए, इसके पीछे पढ़िए ही मत, डायरेक्ट यही लिख दीजिए सोलह एक्स स्क्वायर माइनस वन और प्लस यहाँ सी डैश, काम खत्म, आपका आंसर आ गया, काम खत्म, आपका क्या आ गया आंसर। क्लियर है? बोलो भाई, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है ना? comment में लिखो। अब मैं आपको होमवर्क देता हूँ, <clears throat> आप तुरंत करिएगा, आंसर comment में लिखिएगा, comment में लिखिए, वीडियो ख़त्म नहीं करेंगे हम, बस आपके लिए टेस्ट में दे रहा हूँ। क्या आप इस सवाल का आंसर कर देंगे? देखिए ये तीन नंबर का एग्जाम में पूछेगा, कितने नंबर का? तीन नंबर का। इस सवाल को अगर आप कर लेंगे अकेले तो मैं मान जाऊंगा कि आप बड़े अच्छे बच्चे हैं, बड़े अच्छे छात्र हैं। भगवान आपको बुद्धि दें, शक्ति दें, विद्या दें और आप इसी तरह हमेशा हर सवाल में सफलता पाते रहें। अब मैं आपको अगला सवाल बताता हूँ। इसी बात पर मुझे एक बात याद आ गई, जो भी दो चार बच्चे मुझे देख रहे हैं इस समय, मुझे एक बात याद आ गई। अगर आप सच में, जैसे मैंने पूछा कि ये क्या आप कर लेंगे, तो आप क्या अभी इस चीज़ का जवाब बोल कर दे पाएंगे? नहीं ना। अगर ये वीडियो कॉल वाला क्लास रहा था, वीडियो कॉल पे हम आपको पढ़ाते, दोनों तरफ से बात होता रहा था, तो हम इतना समझाए हैं, आपसे पूछे थे क्या बेटा ये आप कर लोगे, तो आप बोलते हाँ सर जी मैं कर लूँगा। सारे बच्चे चिल्ला के कहते हाँ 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 मैं कर लूँगा, कर लूँगा, कर लूँगा। होता कि नहीं होता ऐसा? तो यूट्यूब पर लाइव पढ़िएगा चाहे रिकॉर्डेड वीडियो पढ़िएगा, आप सिर्फ comment कर सकते हैं, दोनों तरफ से बोल नहीं सकते हैं, ऐसा है ना? तो मेरे भाई ध्यान से सुनिएगा, आपको क्या करना है, वीडियो कॉल पे जुड़ना हमारे साथ, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ, अगर आप दस रुपये पेमेंट करके आएंगे, ठीक है, दस रुपये पेमेंट करके आएंगे हमारे साथ क्लास लेंगे, तो हम आपको अपने क्लास की फ़ीस में ढाई सौ, सॉरी पचास रुपये का डिस्काउंट दे देंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, दस रुपया पेमेंट करना है, दस रुपया पेमेंट करेंगे तो हम आपको दस दिन का क्लास फ्री में देंगे, यानी दस रुपये में दस दिन आप पढ़ेंगे।
कितना दिन? दस रुपये में दस दिन आप मेरे से फ्री में पढ़ोगे वीडियो कॉल पर, face to face. Video call का खर्चा ज़्यादा आता है, लेकिन मैं आपसे खर्चा नहीं ले रहा हूँ, मैं आपसे बस उतना ले रहा हूँ जितना मेरा लगेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहाँ पे पेमेंट करेंगे दस रुपया तो हम आपको, आपका नंबर भी आ जाएगा, मैं आपको, मेरी टीम आपको फ़ोन कर लेगी, व्हाट्सएप पे जोड़ लेगी, लिंक दे दिया जाएगा, एप्लीकेशन व्हाट्सएप पे दे दिया जाएगा, सारा टाइमिंग बता दिया जाएगा। दस रुपये में आपको दस दिन पढ़ाऊँगा, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर आइएगा। और <clears throat> फेस टू फेस पढ़ने के लिए अगर आप लिंक पे क्लिक नहीं कर पाते हैं तो ये मोबाइल नंबर है, इस पे आप फ़ोन करिएगा। फ़ोन कभी उठेगा कभी नहीं उठेगा, अगर हम क्लास ले रहे हैं हाँ तो नहीं उठ पाएगा। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पेमेंट करेंगे तुरंत पेमेंट हो जाएगा। उसके बाद आप इंतज़ार करिएगा एक दो घंटा, हमारे हमारी कंपनी से, हमारे ऑफिस से आपको कॉल चला जाएगा या हम ही फ़ोन कर लेंगे। तो या तो इस पर फ़ोन करके क्लास लीजिए या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो जो डिस्क्रिप्शन में लिंक के थ्रू आएगा उसको हम आगे डिस्काउंट देंगे, जो डायरेक्ट फ़ोन करके आएंगे उनको डिस्काउंट नहीं मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं अगले सवाल का, ठीक है ना। <clears throat> अगला सवाल बड़ा अच्छा है, कितना नंबर सवाल हो गया ज़रा देख लें। सवाल बारह नंबर तक हो गया है, अब आपको तेरह नंबर में बता रहा हूँ, ध्यान दो। सवाल अपनी शक्ल बिगाड़ने वाला है, देखिएगा ध्यान से। तीन बटा करड़ी में चार एक्स स्क्वायर माइनस पाँच ऐसे है, इसका करना है मुझे क्या, समाकलन। तो कोई टेंशन नहीं भाई, बा मैं बताऊंगा तो समझ में आएगा, बस आप समझदारी दिखाइए, समझिए, एकांत में पढ़िए, घर पे पढ़िए, अकेले में पढ़िए, चार बच्चों को लेके मत पढ़िए। सबसे पहला काम गुणे एक लिख दीजिए, चाहे जहाँ लिख सकते हैं। तीन को बाहर कर लीजिए ऐसे, ऊपर एक रह गया, करड़ी में यहाँ से चार कॉमन लीजिए तो बचेगा एक्स स्क्वायर। पाँच के पास चार है ही नहीं तो कॉमन कहाँ से होगा, तो जब पाँच के पास चार नहीं है तो पाँच के पास चार चला जाएगा, पाँच के पास चला गया, देखिए नीचे ही जाएगा कॉमन लेने के बाद, और यहाँ लगा देंगे डी एक्स। अब इसको तीन को तीन रहने दो, सॉरी सॉरी सॉरी, तीन ऐसे ही रहेगा। इस चार को बाहर निकालेंगे करड़ी से तो दो बन जाएगा, अब बटे में आ जाएगा दो यहाँ, ये चार बाहर आके दो बन गया। एक बटे करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस पाँच को क्या लिख सकते हैं, करड़ी में पाँच, चार को क्या लिख सकते हैं दो, करड़ी में पाँच बटे दो का होल स्क्वायर। बस समझे कि नहीं समझे?
ये तीन पहले से था, चार बाहर आके दो बन गया, वन ऊपर है, करड़ी वही है, ये एक्स स्क्वायर है, पाँच को करड़ी में पाँच लिखा, चार को दो लिखा, करड़ी में पाँच बटे दो का होल स्क्वायर करेंगे तो पाँच बटे चार आएगा। अब ये हमारा सूत्र का रास्ता पकड़ लिया, आप जानवे करते हो क्या लिखना है, बताना है नहीं, हाँ कि बताना पड़ेगा, नहीं बताना पड़ेगा। अब ये तीन बटे दो ऐसे रहेगा, इसका सूत्र हो जाएगा लाग एक्स प्लस करड़ी में ये पूरा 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 करड़ी में यहाँ लिख दीजिए, ठीक है। अगली लाइन में क्या करना है, यही क्वेश्चन नीचे वाला करड़ी का हिस्सा, सिर्फ करड़ी वाला हिस्सा डायरेक्ट इसके नीचे लिखाएगा, इसके नीचे इस करड़ी की जगह पे, ठीक है। मैं लिख देता हूँ तीन बटे दो लाग कोष्टक में एक्स प्लस, अब इस करड़ी में क्या लिखना है सोचिए नहीं, दिमाग मत खराब करिए, direct four x square minus पाँच लिखिए, कोष्टक बंद करिए, लास्ट में सी डैश, आपका काम खत्म, आपका काम खत्म, ठीक है। आपका काम क्या हो गया, खत्म हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर एक और प्रश्न बन रहा है, यहाँ पर एक प्रश्न और बन रहा है, जो बटे का दो है ना, ये बटे का दो, इसका इसमें गुणा हो जाएगा यहाँ पे, बस इस बटे वाले से इसमें गुणा हो जाएगा, गुणा करके सीधे यही क्वेश्चन यहाँ लिख देंगे, बस आपका आंसर आ गया। पिछले सवाल में भी ऐसे ही करना है, थोड़ा सा भूल हो रहा था, बटे में चार है, यहाँ चार का गुणा हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ चार का गुणा हो जाएगा। पिछले सवाल में बटे में तीन था, यहाँ तीन का गुणा हो जाएगा। इसके पहले सवाल में बटे में दो था तो यहाँ दो का गुणा हो जाएगा। बस इतना सा ध्यान देना है और कुछ नहीं, बस इतना सा क्या करना था, ध्यान देना था और कुछ भी नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। आगे सवाल में मिस्टेक नहीं होना चाहिए। कौन सा क्वेश्चन इस बार चलेगा, तेरह के बाद चौदह, चौदह नंबर सवाल देखो बेटा। मान लो ये रहा सात बटे करड़ी में नौ एक्स स्क्वायर माइनस सात, या माइनस करके आठ है, या ग्यारह है ऐसे। तो पहला काम सात गुणे एक लिखो, सात को बाहर कर दो, एक बटा करड़ी में नौ कॉमन लीजिए तो बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह बटे नौ हो गया डी एक्स। यहाँ तक क्लियर है। नौ बाहर आएगा तीन बनेगा तो सात बटे तीन हो गया, एक बटा करड़ी में एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह को लिख सकते हैं करड़ी में ग्यारह, नौ को लिख सकते हैं तीन। ठीक है, ये समझ में आ रहा है। अब क्या करना है, अब क्या करना भाई, सात बटे तीन और सूत्र लिखना डायरेक्ट लाग यक्स प्लस करड़ी बनाएंगे, ये पूरा पूरा एक बार लिखेंगे, पूरा का पूरा लिखेंगे यहाँ। ठीक है, अब क्या करेंगे, सात बटे तीन लाग इस यक्स में इसी बटे वाले का गुणा कर देंगे। पहला काम क्या करना है, इस यक्स में इसी तीन का क्या करना है गुणा, तो हो जाएगा तीन यक्स प्लस करड़ी में, अब इसको दोबारा नहीं लिखेंगे, इसको नहीं लिखेंगे, क्वेश्चन लेके आएंगे, क्वेश्चन ही लिख देंगे। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में क्या है देखिए, क्वेश्चन में यही है नौ एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह, तो ये लिख दीजिए, कोष्टक बंद प्लस सी डैश लिखेंगे यहाँ। समझ गए, इस तीन का गुणा यहाँ करिएगा, तीन एक्स हो गया, बाकी करड़ी बना के इसको नहीं लिखना, डायरेक्ट क्वेश्चन लिखना, नौ एक्स स्क्वायर माइनस ग्यारह। ठीक है, क्लियर है ना? comment करके बता देते तो बड़ा अच्छा लगता। कौन कौन अभी मेरी वीडियो देख रहा, किस शहर से देख रहे हो, लिख दो अपने शहर का नाम, अपने ज़िला का नाम। मान लो कोई आगरा से है तो आगरा लिखेगा, कोई जौनपुर से है जौनपुर लिखेगा, कोई महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर, प्रतापगढ़, वाराणसी, प्रयागराज, गोरखपुर, बस्ती, संत कबीर नगर, बाराबंकी, लखनऊ, महोबा, ललितपुर, लखीमपुर खीरी, कानपुर देहात, कानपुर नगर, जहाँ से भी हो, गाजियाबाद से, सब लिख डालो। ठीक है, एक ही शहर का नाम लिखेगा जिस सिटी में आप रहते होंगे या तो जिस ज़िले में रहते होंगे। ठीक है, आ, समझ में आ रहा है, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल हम आपको बताते हैं, बड़ा ही शानदार है, इसी का सगा भाई रहेगा। ये देखिए, बड़ा ही खतरनाक सवाल, कैसे होगा, कैसे होगा, डरिएगा नहीं आप। गुणे एक लिखिए, अगला सवाल कितना नंबर है? नंबर है चौदह के बाद पंद्रह। <clears throat> नौ बाहर कर दिया, एक बटा करड़ी, यहाँ पाँच कामन लेंगे, यक्स स्क्वायर माइनस तीन बटे पाँच हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करेंगे, पाँच बाहर निकालेंगे तो नहीं निकलेगा, नहीं निकलेगा तो करड़ी लगा ही रह जाएगा पाँच के ऊपर, तो नौ बटे करड़ी में पाँच हो गया, एक बटा यहाँ पर यक्स स्क्वायर, ये तीन और पाँच पूर्ण वर्ग नहीं है तो तीन बटे पाँच को ऐसे बना दो, ठीक है ना। फिर से बताता हूँ, देखिए कड़ी में तीन बटे कड़ी में पाँच का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। तो a square x square minus a square के मॉडल में आ गया, तो फिर वही सूत्र लगा दो लाग वाला, लाग एक्स प्लस करड़ी में पूरा पूरा यही उतार दीजिए। अगली लाइन में क्या लिखना है, ध्यान से देखिए, अगली लाइन में क्या लिखना मैं बता रहा हूँ। अगली लाइन में ये लिखना नौ बटे कड़ी में पाँच लाग यक्स में इसी कड़ी में पाँच का गुणा हो जाएगा, यक्स में इसी कड़ी में पाँच का गुणा हो जाएगा, तो कड़ी में पाँच यक्स प्लस इस कड़ी में इसको नहीं लिखना है, लिखना ये क्वेश्चन, क्वेश्चन वाला करड़ी वाला हिस्सा पाँच एक्स स्क्वायर माइनस तीन, और बाद में सी डैश लिखना है बस। कौन कहता है कि समाकलन के बड़े बड़े सवाल कठिन है? तो ये बड़ा नहीं है क्या, छोटा है। पाँच नंबर में तीन नंबर में एग्जाम में आता है। और देख लीजिए कितना तरीके से, कितना टेक्निक से बताया हूँ। जिन बच्चों को लगता है मैथ बहुत कठिन है ना, वे बच्चे हमसे ज़रा दस दिन दस रुपये में वीडियो कॉल पे पढ़ के एक बार देख लीजिए। दस रुपये में दस दिन पढ़ेंगे, खुद आपको लगेगा कि यार बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, ठीक है ना। दस रुपये में क्या मिलता है आजकल? ना चाट मिलता है, ना चाउमीन मिलता है, ना बर्गर मिलता है। समोसा मिल जाएगा गांव में दस रुपये में या सात रुपये आठ रुपये में। तो समोसा खा के लीवर ख़राब करोगे क्या? आइए अब मैं इसके आगे सोलह नंबर सवाल बताऊंगा, उसके बाद आपको होमवर्क दूंगा, उसके बाद फिर आप अपने अपने घरों को चले जाएंगे। सवाल नंबर सोलह के सत्रह है, हाँ सोलह है। चलिए, वाह, ये मैं कर रहा हूँ, इसके बाद आपके लिए होमवर्क रहेगा। तीन गुणे एक लिख दो, तीन बाहर भगा दो, एक ऐसे रहने दो, यहाँ से तीन कॉमन ले लो, बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे तीन, ठीक है। अच्छा तीन यहीं रहेगा, ये कड़ी में तीन है, बाहर आएगा तो वर्गमूल होगा नहीं ना, तो इसके नीचे कड़ी ही लगा रह जाएगा, इस पे कड़ी लगा रह जाएगा। एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस इसको लिख सकते हैं एक बटे कड़ी में तीन का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये देखिए, ये भी कमाल की चीज़ है। ऊपर वाले तीन को चाहें तो दो बार कड़ी में तीन गुणे कड़ी में तीन लिख सकते हैं। ऊपर वाला ऊपर वाला तीन दो बार कड़ी में तीन बन गया, नीचे वाला कड़ी में तीन रह गया। और एक बटा इसको अभी ऐसे ही रहने दो, अगले लाइन में सूत्र लगा दिया जाए, ठीक है। चल लगा ही देते हैं, क्या करना है। <coughs> अरे ये दो बार कड़ी में तीन बन गया और ये तो फार्मूले पे आ गया। फार्मूला क्या, लाग कोष्टक में एक्स प्लस कड़ी में यही चीज़ पूरा पूरा लिख देना है। हम्म लिखा गया। अगली बार क्या करेंगे, कड़ी में तीन का गुणा इस एक्स में करके और ये क्वेश्चन इस कड़ी में डाल देना है बस। नहीं भाई, भाई आपको मैं भाई बोल दे रहा हूँ तब भी नहीं समझ रहे हैं आप। देखिए कड़ी में तीन कड़ी में तीन ये कट जाएगा, एक ठे कड़ी में तीन बचेगा। लाग यक्स नहीं रहेगा यहाँ, कड़ी में तीन का गुणा हो जाएगा यक्स में, तो कड़ी में तीन यक्स प्लस, अब क्या ये नहीं लिखना इस बार, ये लिखना सीधे ये, ठीक है, तीन x square minus one plus c dash, ये हुआ आंसर। सी डैश लिखना जरूरी है, सिर्फ सी लिख देंगे तो नहीं चलेगा काम। सी डैश लिखिए या तो कैपिटल लेटर सी लिखिए, स्मॉल सी नहीं लिखना है। तो अब ये बताओ कि क्यों नहीं समझ में आएगा मैथ। मैंने इतना तरीके से आपको बताया, कितना सवाल बताया है, सोलह सवाल बताया हूँ। डेली मैं सत्ताईस सवाल बीस सवाल से ऊपर बताता था, आज सोलह बताया। क्यों? क्योंकि भाई आज थोड़ा बड़ा बड़ा सवाल था, थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा सवाल था, थोड़ा टेढ़ा और मेढ़ा सवाल था। तो होमवर्क दे देता हूँ आपको, अगर आपने देखा ईमानदारी से वीडियो तो आप तो ये वाला पहले पहले करिएगा, ये कैसे होगा, फिर ये भी आप करिएगा, फिर ये भी करिएगा। ठीक है, ज़्यादा नहीं देंगे, तीन सवाल बहुत है। अब इन तीनों सवालों का उत्तर भैया दो सेकंड में, तीन सेकंड में, बहुत लगेगा तो आधा मिनट, इससे तीस सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेगा। एकदम दिल में खोल के कह रहा हूँ, गारंटी लेता हूँ। और स्क्रीन पे जो मेरा फ़ोन नंबर है, फ़ोन करिएंगे तो डिस्काउंट नहीं मिलना है। और डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, लिंक पे दस रुपया सिर्फ पेमेंट करेंगे तो दस दिन आपको फ्री क्लास मिलेगा। एक दिन का समझो एक रुपया, तो इसमें भी घाटा नहीं है। बताइए, एक रुपये में एक दिन आप पढ़ेंगे, यानी दस रुपये में दस दिन पढ़ेंगे। और अगर मेरा क्लास पसंद आ गया तो हमेशा के लिए ज्वाइन करेंगे, तो उसमें भी हम आपको डिस्काउंट देंगे। क्या डिस्काउंट देंगे, जब आप ज्वाइन करिएगा तो बता देंगे, ठीक है। चलिए, best of luck, thank you.